हाय एवरीवन, ये Max Healthcare का चार्ट हैगा और ये अपोलो का चार्ट है। दोनों ही चार्ट में आपको एक चीज़ नोटिस करने को मिल रही होगी कि मैक्स के अंदर सिक्स परसेंट की गिरावट कल के दिन हुई है और आज के दिन seven point four one percent है। ये अपने टॉप से लगभग ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा बहुत करेक्शन इसमें आ चुकी है और दोनों ही ब्लू चिप stocks है। ब्लू चिप इसीलिए क्योंकि फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इनके अंदर ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहती है हमेशा से, इनके बिजनेस काफ़ी अच्छे हैंगे, मैनेजमेंट काफ़ी सॉलिड है। उसके बावजूद भी इतनी गिरावट क्यों आ रही है वो हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली अगर आप ये न्यूज़ आर्टिकल देखोगे तो यहाँ पर एक एनजीओ की बात करी गई, जिस एनजीओ ने यहाँ पर एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल किया था जिसका नाम है veterans forum for transparency in public life. तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये यही डाला था एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसके अंदर इन्होंने जो सिटीजन्स ऑफ इंडिया है उनके फंडामेंटल राइट्स की बात करी थी, ताकि जो हेल्थ एक एज अ राइट है वो सबको मिलना चाहिए, हॉस्पिटल की जो फैसिलिटी है वो सबको मिलनी चाहिए और उनके चार्जेस जो हैं इनके अकॉर्डिंगली बड़े हॉस्पिटल के चार्जेस या ऑल ओवर इंडिया के जितने भी हॉस्पिटल हैं सबके चार्जेस में काफ़ी ज़्यादा डिस्पैरिटी है। फॉर एग्जाम्पल इन्होंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कैटरेक्ट आई सर्जरी का। कैटरेक्ट जो है गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर टेन थाउजेंड पर आई तक इसका इलाज हो जाता है। वही चीज़ अगर आप प्राइवेट फैसिलिटी में जाओगे तो थर्टी थाउजेंड से लेके वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक का इलाज होता है। तो आप एक डिस्पैरिटी देख पा रहे हो कि कहाँ दस हज़ार है, कहाँ तीस और कहाँ एक लाख चालीस हज़ार। तो बहुत एक डेल्टा है इनके प्राइसेस के अंदर। यही चीज़ इन्होंने यहाँ पे हाईलाइट करी है सुप्रीम कोर्ट को। और सुप्रीम कोर्ट ने इसी चीज़ का देखो पूरा संज्ञान लेते हुए उन्होंने यही बोला है कि जो यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी हैं इनको एक महीने का टाइम दिया और एक महीने के अंदर इनको बोला गया है कि नेक्स्ट डेट से पहले आपको एक स्टैंडर्ड रेट्स नोटिफाई करने हैं। ठीक है, आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो स्टैंडर्ड रेट्स सबमिट करो। अगर सेंट्रल फेल हो जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर फेल हो जाती है ये रेट्स को सबमिट करने में, तो सुप्रीम कोर्ट सीजीएचएस के प्राइसेस जो हैं, जो एम्पैनल होते हैं, उसको लगा देगा प्राइवेट हॉस्पिटल्स के चार्जेस में। तो सीजीएचएस का मतलब है central government health scheme. Central government एक प्राइसिंग सेट करके रखती है अपने सरकारी एम्प्लॉयज़ के इलाज के लिए और जो भी वहाँ पे खर्चा आता है प्राइवेट हॉस्पिटल में वो गवर्नमेंट पे करती है। तो ऑफकोर्स गवर्नमेंट ने जो भी प्राइस रखा होगा वो फोर्टी फिफ्टी परसेंट सस्ता ही होता है। सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे ये कहना है अगर आप एक स्टैंडर्ड रेट की लिस्ट नहीं दोगे, हम सीजीएचएस के रेट्स लगा देंगे, तो जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनके जो मार्जिन्स हैं वो बहुत ज़्यादा श्रिंक हो जाएंगे। तो यहाँ पे प्रॉब्लम यही है। और सीजीएचएस ने जो ये बोला एक महीने के अंदर, उसी को देखते हुए मार्केट ने पैनिक के अंदर ये देखो सेलिंग चालू कर दी हैगी। और ये सेलिंग देखो आनी बनती हुई है क्योंकि आगे जाकर के अगर फॉर एग्जांपल सुप्रीम कोर्ट को स्टैंडर्ड लिस्ट अगर सबमिट हो भी जाए और सुप्रीम कोर्ट को कोई चीज़ अगर सही ना लगे, वो अगर सीजीएचएस इम्पैनल कर दें, तो Max Healthcare जो यहाँ पे मार्जिन बनाता है, आप देख रहे हो लगभग अट्ठाईस तीस परसेंट उनतीस परसेंट के आसपास ये मार्जिन गिर जाएगा। सेम चीज़ Apollo Hospital, इनके मार्जिन तो ऑलरेडी बहुत कम है, तेरह परसेंट बारह परसेंट के आसपास है, इनके मार्जिन और भी कम हो जाएंगे। बाकी हॉस्पिटल्स का भी सेम हाल है। तो हॉस्पिटल का यही कहना है कि अगर इस तरीके की सिचुएशन आ जाती है तो डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। देखो एक चीज़ बहुत ही सिंपल समझने वाली यहाँ पर ही है, हॉस्पिटल्स हर एक हॉस्पिटल डिफरेंट फैसिलिटी की तरह चलता है। किसी के यहाँ पे डॉक्टर्स की सैलरी अलग है, किसी के यहाँ पे स्टाफ ज़्यादा है, स्टाफ कम है, ठीक है। बाकी जो और खर्चे हैं, पार्किंग फैसिलिटी, अंदर की सैनिटरी फैसिलिटी, वो हर एक चीज़ देखो डिफरेंट होती है हर एक जगह पे, है ना। लेकिन नेट नेट जो प्राइसिंग है वो सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंगली एक स्टैंडर्ड होनी चाहिए, जिससे जो सिटीजन्स ऑफ इंडिया है उन लोगों तक वो हेल्थ फैसिलिटी पहुंच सके, सब लोग उसको अफोर्ड कर पाएँ।
तो नेट नेट अगर हम स्टॉक मार्केट के एंगल से देखें तो ये चीज़ ठीक नहीं है। स्टॉक मार्केट के लिए काफ़ी बड़ा इंपैक्ट है ये स्टॉक्स का गिरना। और काफ़ी लोग देखो यहाँ पे यही पूछ रहे हैं कि लॉन्ग टर्म इंपैक्ट क्या है, तो लॉन्ग टर्म इंपैक्ट देखो यही होने वाला है कि ये काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी अगले एक महीने आपको देखने को मिलेगी जब तक इसके अंदर क्लैरिटी बन नहीं जाती। क्लैरिटी तभी बनेगी जब सुप्रीम कोर्ट पूरा एक अपना वर्डिक्ट दे देगा कि हाँ किस तरीके से प्राइसिंग आगे जाके सेट होनी चाहिए, या जो करंट स्ट्रक्चर चल रहा है वो ठीक है, या फिर जो आगे जाकर के जो स्ट्रक्चर आएगा हो सकता है कोई डिस्काउंट उसमें आए या सीजीएचएस आ जाए। वो पूरी कोई क्लैरिटी इसके अंदर है नहीं। सब कुछ अभी एक महीने बाद जब नेक्स्ट हियरिंग होगी उसके बाद कुछ आपको खबर सुनने को मिलेगी। बहुत लोगों का यही कहना है कि क्या हम स्टॉक में यहाँ पे एवरेज कर लें, तो मैं बोलूँगा अभी कुछ मत करो, ठीक है। आपके पास में स्टॉक है, डेफिनेटली आपने टॉप पे नहीं बेचा क्योंकि हर किसी को पता नहीं होता कि इस तरीके की न्यूज़ हमें पता थोड़ी है कि मार्केट में सब होता रहेगा। ये तो अनफोर्सिन सिनेरियोज हैं जो हो जाते हैं मार्केट में। आपके पास में स्टॉक है, आप स्टॉक के अंदर बने रहो। ये सब ब्लू चिप अच्छी कंपनीज है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज है और ये बिजनेस मॉडल ऐसा है जो आने वाले दस साल तक भी चलने वाला है, बीस साल तक भी चलने वाला है, बिजनेस कहीं नहीं जाएगा। ये आगे जाके ग्रोथ ही इन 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 बिजनेस के अंदर आने वाली है। तो आपको पैनिक करने की जरूरत नहीं है, पैनिक करने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक गिर चुका है, आप लॉस में बेचोगे कोई फायदा नहीं है। तो इसीलिए जो आपकी पोजीशन है उसको होल्ड करो, एवरेज अभी मत करो। एवरेज करने के लिए आप अभी हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन रुक जाओ, थोड़ा मार्केट के अंदर थोड़ी डस्ट सेटल हो जाए। डस्ट सेटल होने का मतलब ये है अभी आगे जाकर के क्या प्राइसिंग वगैरह रहेगी उस पर थोड़ी क्लैरिटी आने दो। दूसरी चीज़, काफ़ी लोग कह रहे हैं कि क्या हम यहाँ पे खरीद ले, तो अभी किसी को खरीदना भी नहीं चाहिए। स्टॉक बेशक गिर रहा है, आपको काफ़ी लुक्रेटिव भाव में मिल रहा है, नो डाउट अच्छी कंपनी सस्ते भाव में अगर आपको मिलती है तो खरीद लेनी चाहिए, लेकिन थोड़ा दिन रुक जाओ क्योंकि हो सकता है स्टॉक में थोड़ी और गिरावट आपको देखने को मिल जाए, और नहीं मिले तो बहुत अच्छी बात है, साइडवेज में कहीं पे खरीद लेना। तीसरी चीज़, बहुत सारे फंड हाउसेस की देखो न्यूज़ आर्टिकल्स निकल करके आएंगे। कोई फंड हाउस बोलेगा हम इसके ऊपर लॉन्ग है, कोई फंड हाउस बोलेगा हम इसके ऊपर शॉर्ट है, कोई फंड हाउस बोलेगा तीन महीने का टारगेट ये है, एक महीने का टारगेट ये है, ठीक है। उनके अपने टारगेट्स हैं, वो अपने टारगेट्स तब निकालते हैं जब वो खरीद लेते हैं। जिसने खरीद रखा होगा उसने नहीं बेचा होगा, वो बोलेगा हम इसके ऊपर लॉन्ग है, आप खरीद लो, हम टारगेट ऊपर का दे रहे हैं। जिसने बेच दिया होगा वो बोलेगा कि इसका टारगेट नीचे का है ताकि आप लोग भी बेच दो और बेचने के बाद में स्टॉक और टूट जाए, वो नीचे जाके खरीद ले। तो नेट नेट रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पे ज़्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है। आपके पास में स्टॉक है, होल्ड करो, नई पोजीशन कोई मत बनाओ इसके अंदर, एवरेज भी मत करो, थोड़े दिन रुक जाओ, अभी थोड़ी क्लैरिटी आने दो सुप्रीम कोर्ट की साइड से, उसके बाद बाय करना है सेल करना है वो बाद में हम देख लेंगे, ठीक है। मार्केट ऑटोमेटिकली क्लैरिटी के अकॉर्डिंगली भाव को सेटल कर देगा जहाँ पे भी इस भाव जाना होगा। ये सब चीज़ें मार्केट के अंदर होती रहती हैं। नो डाउट कंपनीज बहुत अच्छी है, मैक्स हेल्थ हो, अपोलो हो, Rainbow Hospital हो, कोई और हॉस्पिटल हो, सब बढ़िया अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं ये लोग मार्केट के अंदर, ठीक है। इनका बिजनेस मॉडल बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो उस चीज़ को देखते हुए पैनिक करने का कोई फायदा नहीं है, आप बिजनेस के साथ बने रहो। तो नेट नेट देखो यही पूरा अपडेट है इसके अंदर। बाकी आर्टिकल्स वगैरह अगर आप सर्च करोगे इन सबके अंदर वही सब बातें घुमा फिरा के लिखी हुई है, किसी ने कोई और चीज़ लिखी है, किसी ने कोई और चीज़ लिखी है। एट the end crux सबका यही निकल करके आता है कि थोड़ी सी अभी वॉलेटिलिटी प्राइस के अंदर बनी रहेगी और क्लैरिटी अभी किसी के पास में भी नहीं है। आपका कोई और क्वेश्चन हो स्टॉक से रिलेटेड आप जरूर कॉमेंट में लिखना, मैं आपको जरूर आंसर करूंगा उसके ऊपर। बाकी वीडियो में अगर आपको वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हेल्पफुल लगी हो तो हेल्पफुल लिखें, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इन्फॉर्मेटिव लिखें। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। Thank you so much.